Hi, this is Joginder Singh and you are watching Jogi and You. Friends, आज हम पढ़ेंगे डेरिवेशन ऑफ Quadratic Formula. तो जो Quadratic Formula है उसकी डेरिवेशन क्या है? फार्मूला तो हम यूज़ करते हैं, ग्लोबली यूज़ करते हैं, बट ये फार्मूला डिराइव कैसे होता है, इसको हम क्रिएट कैसे करते हैं, आज हम वो सीखेंगे। और इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमने एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन ले ली which is a x square plus b x plus c is equal to zero, और हमें प्रूव करना है ये फार्मूला। आपका क्वेश्चन टू टाइप से यहाँ पे क्रिएट होता है कि how to derive this Quadratic Formula, या फिर आप बोलेंगे prove that x is equal to this part. So ये जो हमारा फार्मूला है ये Quadratic Formula कहलाता है और इसको एक और नाम से जानते हैं which is Sridhar Acharya formula. Why? Because क्योंकि इन्होंने ही ये इन्वेंट किया था, बट ग्लोबली इसे Quadratic Formula के नाम से जाना जाता है। बाय the way, एक बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है unacademy की तरफ से, which is Unacademy Ascend. Totally free test है ये, एक ऐसी चैंपियनशिप जिसमें Class 6 टू 12 सभी स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसकी सबसे खास बात है इसका सिलेबस, जो कि पूरी तरह से NCERT पर बेस्ड है। बस आपको अपनी ही क्लास की साइंस और मैथ्स का पूरा सिलेबस प्रिपेयर करना है, जिसमें भी unacademy की ऐप से आपको पूरी हेल्प मिलेगी। इसमें अपने annual exams की प्रिपरेशन तो आप करोगे ही, साथ में फ्यूचर एजुकेशन के लिए पूरे 5 लाख रुपए की स्कॉलरशिप भी आपको मिल सकती है, जिसका मुझे फुल बिलीव है कि अर्न तो आप कर ही लोगे। और इसकी डेट है January 10th 2021। Corona period चल रहा है और आपको unacademy की तरफ से फ्री एजुकेशन का एक शानदार मौका मिल रहा है। तो Unacademy Ascend को ज्वाइन करने के लिए आप क्या करेंगे? एनरोल करेंगे unacademy के ऐप को इंस्टॉल करके या इनकी वेबसाइट पर फ्री रजिस्टर करके। उसके बाद अपना गोल सेट करेंगे। गोल सेट करने के बाद free classes and test series tab पर जाके Unacademy Ascend All India Championship को क्लिक करके बस आप रेडी होंगे for always being the first. All the links are given below in the description. Just go and win the world. Now let's come back to our current question. So हमारा क्वेश्चन था इसको डिराइव करो। तो डिराइव करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो इसको साइड में करते हैं और जो हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है इसको हम प्लेटफॉर्म पे लेते हैं सामने। ये जो इक्वेशन है इसको प्रूव करने के लिए पहले आप ये फॉर्मूला की तरफ देखो। ये हमारा ओनली एक्स लेफ्ट में है और बाकी सारे नंबर्स जो A B C 2 and 4 की फॉर्म में है, ये सारे के सारे हमारे राइट में है। तो एक थोड़ी सी हेल्प तो इससे ही मिल जाती है कि कैसे भी ये ए बी सी को हम राइट में ट्रांसफ़र कर दें। तो क्या करेंगे इसके लिए, सबसे पहले तो हम पूरी इक्वेशन को ए से डिवाइड करते हैं और ए से डिवाइड करने के बाद हमें क्या मिलता है, ये फर्स्ट टर्म में ए अपॉन ए तो कैंसिल हो गया, बाकी सारी टर्म ऐसे ही रहेंगी। ये देखो हमें क्या मिला, x square plus b x upon a plus c upon a is equal to zero. फॉर्मूले की डिमांड क्लियर है कि लेफ्ट में एक्स वाली टर्म रखनी है हमें और राइट में नॉन एक्स वाली। तो हमारी ये वाली टर्म विदाउट एक्स वाली हो चुकी है, तो इसको अभी ही हम ट्रांसफ़र कर देते हैं राइट साइड में। ये हमने राइट में ट्रांसफ़र किया। अब लेफ्ट में हमारे पास है x square plus b upon a x. अगर इसे हम स्क्वायर फार्मूला में कन्वर्ट कर दें कैसे भी करके x plus something the whole square में, तो लेफ्ट साइड और राइट साइड का हम स्क्वायर रूट ले लेंगे और हमारा काम हो जाएगा। तो इसको स्क्वायर फार्मूला में कैसे कन्वर्ट करें, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ये जो सेकेंड टर्म है इसके अंदर two upon two divide and multiple करते हैं, जिसके यहाँ पर रिप्लेस होने से इस टर्म की वैल्यू पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता बिकॉज टू से टू ऑटोमेटिकली कैंसिल हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, इस वाली टर्म को रीअरेंज करते हैं। ये देखो हमने एक टू लेफ्ट में ले लिया और दूसरा टू हमने राइट में ए के साथ में ले लिया अपॉन में। तो हमारी ये टर्म इस तरह से हो गई x square plus two x into something. अब इस पूरी लेफ्ट साइड को अगर हम केयरफुली वॉच करें तो क्या दिखाई देता है कि ये हमारा स्क्वायर फार्मूला की डायरेक्शन में एक थोड़ा सा स्टेप हमने ले लिया है। यहाँ पे x square plus two x into this bracket है हमारे पास। अगर इसी ब्रैकेट का स्क्वायर यहाँ पे प्लस होता तो हमारा काम हो जाता। तो ठीक है, हम दोनों साइड में बोथ द साइड ऐड करते हैं इस ब्रैकेट के स्क्वायर को, which is b upon two a the whole square. अब ये जो लेफ्ट साइड हमको मिली है, इस लेफ्ट साइड को केयरफुली देखो तो एक फॉर्मूला है square formula which is x square plus two x y plus y square is equal to x plus y the whole square. इस फॉर्मूले की लेफ्ट साइड हमारे क्रिएटेड लेफ्ट साइड के एग्जैक्टली सेम फॉर्मेट में है, सो दैट हमारा फॉर्मूला पूरी तरह से यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक्स स्क्वायर वाली फॉर्म ये रही, टू ये रहा, एक्स ये रहा और उसके बाद y की जगह पे ये है और वाई स्क्वायर की जगह पे ये है। तो हम x प्लस वाई स्क्वायर की जगह पे इस चीज़ को रिप्लेस कर सकते हैं। कैसे करेंगे ये देखो आप, X plus b upon two a the whole square. और राइट साइड वाली चीज़ें हमारी अभी भी वैसी ही है। पहले तो इनको रीअरेंज करते हैं सो that calculation हमारी थोड़ी सी इजी हो जाए, माइनस वाली टर्म राइट में और पॉजिटिव टर्म लेफ्ट में। स्क्वायर को हमने ओपन किया तो b square upon four a square मिला। अब इसका एलसीएम लेना डायरेक्टली कई लोगों को आता है और कुछ लोग एलसीएम में कंफ्यूज हो जाते हैं। एलसीएम लेने का बहुत इजी फंडा है, वो मैं आपको बताता हूँ। किसी तरह से अगर ये डिनोमिनेटर हमारे सेम हो जाए तो न्यूमरेटर्स को एज इट इज़ लिखने के बाद इनके बीच का जो साइन है वो हम डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। तो क्या करेंगे हम, इस फर्स्ट टर्म का डिनोमिनेटर फोर ए स्क्वायर है और सेकेंड टर्म में ओनली ए है। यहाँ पे फोर ए मिसिंग है तो हम क्या करते हैं, फोर ए को मल्टीपल और डिवाइड कर देते हैं। यहाँ पे डिनोमिनेटर अब हमारा फोर ए स्क्वायर हो जाता है और ऊपर वाला फोर ए सी के साथ लगा देंगे तो हमारा ये क्या होता है, four a c upon four a square. अभी हमारा डिनोमिनेटर सेम है तो जहां डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर एज इट इज लिखो और बीच का symbol as it is apply कर दो। सो, हमारी राइट साइड कैलकुलेटेड होके हमको मिल गई है और लेफ्ट साइड में हमारे पास एक होल स्क्वायर है। इस स्क्वायर को कैंसिल करते ही ओनली एक्स हमारे पास मिल जाएगा। तो क्या करना है हमको, just take the square root on the both side. Left में हमको क्या दिख रहा है, स्क्वायर रूट में स्क्वायर है, स्क्वायर टू रूट कैंसिल और बदले में राइट साइड में प्लस माइनस अप्लाई होता है तो लेफ्ट का रूट कैंसिल, राइट में अपॉन का फोर ए स्क्वायर हम अप्लाई करते हैं, two a root cancel, left से बी अपॉन टू ए को भी हम राइट में ट्रांसफर करते हैं। ये जो राइट साइड है इसमें एक भी एक्स अब नहीं है और लेफ्ट में सिंगल एक्स है। तो हमारे क्वाड्रेटिक फॉर्मूले की फर्स्ट जो चीज़ थी लेफ्ट साइड वाली वो हमारे पास आ चुकी है। राइट वाली फॉर्म अभी थोड़ा सा उस पर काम बाकी है, जस्ट टेक एलसीएम। और अब हमारे सामने जो इक्वेशन रखी है x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, ये वो फार्मूला है जो हमको प्रूव करना था और ये वर्ल्ड फेमस फार्मूला है जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए काम में लिया जाता है। और इसकी हेल्प से हम हैवी से हैवी इक्वेशन को, बड़े से बड़े नंबर्स वाली इस इक्वेशंस को भी without splitting the middle term easily solve कर सकते हैं। कोई फैक्टराइजेशन करने की वहाँ ज़रूरत नहीं होती है। अभी कहीं जाना नहीं है, मैं आपको एक क्वेश्चन सॉल्व करके बताऊंगा इस फॉर्मूले की हेल्प से और बाद में एक क्वेश्चन आपको देने वाला हूं जिसका आंसर आपको कमेंट में देना है।
बट उससे पहले जिन लोगों को रिटर्न फॉर्म में ये पूरा का पूरा प्रोसेस चाहिए वो वीडियो पॉज करें और उसको नोट डाउन कर लें। एंड बाकी लोग ये क्वेश्चन देखें जो हम अभी सॉल्व करने वाले हैं। हमारे पास क्वेश्चन है two x square minus seven x plus three is equal to zero और इसको इस Quadratic Formula की हेल्प से हमको सॉल्व करना है। तो Quadratic Formula में हमारे पास a है, b है और c है। ये ए बी सी क्या होते हैं? तो ये देखो हमारा ए बी सी, ये तीनों ये रहे इक्वेशन में। एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट टू हमारा ए है, एक्स का कोफिशिएंट माइनस सेवन हमारा बी है and this constant term three is our c. In A B C की वैल्यूज को फॉर्मूले में रिप्लेस करो। जैसे ही आप रिप्लेस करोगे आपको ये मिलेगा। कैलकुलेट करो तो आपको मिल रहा है seven plus minus under root forty nine minus twenty four upon four. After calculating this and then this, अब हमारे पास जो है seven plus minus five upon four, एक बार हम प्लस लेते हैं, एक बार हम माइनस लेते हैं। सो इनको सॉल्व करने के बाद हमारा आंसर होगा x is equal to three और वन अपॉन टू। आप अगर इस थ्री को इस इक्वेशन में x की जगह पर रिप्लेस करेंगे तो भी हमारा left side is equal to right side आ जाएगा, और अगर हाफ हम इसको रिप्लेस करते हैं तो भी हमारा left side is equal to right side आ जाएगा। इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाएगी। तो यही हमारा रूट है, यही हमारे जीरोज हैं। वैल्यू ऑफ x। चलिए आपका जो क्वेश्चन है जो आपको सॉल्व करके कमेंट में लिखना है वो है three x square minus five x plus two is equal to zero. ये हमारी इक्वेशन है। For this equation just find the value of x by the Quadratic Formula and just comment your answer in the comment box below this video. So my dear friends, if you like my videos, subscribe this channel, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें सो दैट मैं आपको और अच्छे वीडियोस लाके देता रहूं और आप जो डिमांड करेंगे मैं ट्राई करूंगा वैसे वीडियोस भी आपको दूं। एंड यप, एक थंब लाइक तो बनता है मेरी मेहनत के लिए। सो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.